दोस्तों अगर आपने अभी तक YouTube channel नहीं बनाया है तो दोस्तों आज आप ये वीडियो देखकर एक YouTube channel जरूर बना लेना। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप एक मोबाइल फ़ोन से YouTube channel कैसे बना सकते हो। और मैं आपको ये मोबाइल इसलिए दिखा रहा हूँ दोस्तों क्योंकि अगर मैंने YouTube channel नहीं बनाया रहता तो दोस्तों आज मेरे हाथ में ये मोबाइल फ़ोन नहीं होता। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आज आप ये वीडियो देखकर एक YouTube channel जरूर बना लेना। बट दोस्तों दिक्कत क्या होती है, दिक्कत ये होती है कि हम एक नया चैनल बना तो लेते हैं बट यार हम उस चैनल की जो इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है हमें पता नहीं रहता है। आप एक नया चैनल बना लिए, उस पर वीडियो अपलोड कर रहे हो बट व्यू सब्सक्राइबर आपको मिलेंगे ही नहीं, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है चैनल्स की जो आप ऑन ही नहीं करते हो। मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि आप लोग जो वीडियो देखकर चैनल बनाते हो वो पुराने पुराने वीडियो होते हैं जो काफ़ी पहले अपलोड है यूट्यूब पर, उसको देखकर आप चैनल बनाते हो। बट दोस्तों हर वक्त यूट्यूब नया नया कुछ ना कुछ अपडेट करता रहता है। तो अभी दोस्तों यूट्यूब बहुत ज़्यादा अपडेट हो चुका है और इस अपडेट होने के बाद अब किस तरीके से यूट्यूब चैनल बनाना चाहिए, क्या क्या अपडेट हुए हैं, क्या क्या सेटिंग और एक्स्ट्रा जुड़ी है, हर एक चीज़ दोस्तों आपको डिटेल में समझाने वाला हूं। तो अगर आप ये चैनल पर पहली बार विजिट किए हो यार तो तुरंत ही चैनल को SUBSCRIBE करने के साथ साथ बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो अपलोड करूँ यार सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए और आप इस वीडियो को देख सको। तो यार वीडियो ज़्यादा मना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त रॉकी और आप देख रहे हो हमारा Channel Spreading Gyan. दोस्तों सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप चैनल बनाने जा रहे हो तो कभी भी आप पुराने आईडी से चैनल ना बनाओ, हमेशा एक नया आईडी बनाओ, उसके बाद उसी आईडी से आप चैनल बनाओ। अब आप कहोगे यार नया ईमेल आईडी कैसे बनाते हैं, बहुत सिंपल सा प्रोसेस पहले मैं आपको समझा देता हूँ, फिर मैं बताऊंगा चैनल कैसे बनाना, ठीक है। दोस्तों आप साइड में देख सकते हो आपको क्या करना है, आपके मोबाइल में एक जीमेल होगा, ठीक है। आप सिंपली आप जीमेल ओपन करना, कॉर्नर साइड में आपको जो प्रोफाइल दिखेगा वहाँ पर क्लिक करिए, यहाँ पर ऐड अकाउंट लिखा हुआ वहाँ पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर गूगल पे क्लिक कर लीजिएगा, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, जैसे यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना है क्रिएट न्यू अकाउंट है, यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करिएगा, माई सेल्फ पे क्लिक कर दीजिएगा। बस सिंपल सा प्रोसेस है, फर्स्ट नेम लिखिए, लास्ट नेम लिखिए, फिर उसके बाद से डेट ऑफ बर्थ लिख दीजिएगा अपना, आपका एक नया ईमेल आईडी बन जाएगा। बस इतना बना लिए। हमने अभी जो नया ईमेल आईडी बनाया है इसी का यूज करके अब हम एक नया यूट्यूब चैनल बनाएंगे। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। जरा सा भी अगर आप मिस करोगे दोस्तों आप बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेटिंग मिस कर जाओगे और भी बहुत कुछ आप मिस कर जाओगे। तो यार वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। आगे के जितने भी वीडियो दोस्तों मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर दिखाने वाला हूँ। तो यार अभी तक आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार एक लाइक तो कर ही सकते हो, तो यार वीडियो को लाइक कर दो। आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं। आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सबसे पहले यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको कॉर्नर पे अपने प्रोफाइल पे यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एरो पे क्लिक करके दोस्तों आप जो भी आपने नया ईमेल आईडी बनाया होगा सबसे नीचे शो करेगा, ठीक है। आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है नो चैनल, ठीक है, इस पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको फिर से उस प्रोफाइल पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर जहाँ लिखा है योर चैनल आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर पहला है दोस्तों आप यहाँ से पिक्चर अपना चेंज कर सकते हैं, मतलब जो भी आपके चैनल का जो प्रोफाइल पिक होगा, जो आपका लोगो होगा वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। दूसरे से दोस्तों आप अपने चैनल का नाम चेंज कर सकते हो, ठीक है।
तो चलिए अब पहले यहाँ पे पिक्चर हम चेंज कर लेते हैं और आप जो भी पिक्चर अपने गैलरी में रखे होंगे आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं फिलहाल इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से मैं अपना प्रोफाइल पिक्चर चेंज कर लिया और यहाँ पर आप क्लिक करके आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपना नाम चेंज कर लिया। अब इसको आपको सेव कर देना है और अब दोस्तों आपको यहाँ पे क्रिएट चैनल लिखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही दोस्तों आपका चैनल बन गया। मतलब आप अपने मोबाइल फ़ोन में अपना एक नया यूट्यूब चैनल बना लिए हो और आप देख सकते हो ये कि आप अबाउट सेक्शन में देख सकते हो कि चैनल कब बना था। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको डेट शो करेगा जिस दिन ये चैनल बना है, ठीक है। ये डेट हमेशा आपको शो करेगा, आप देख लीजिएगा, ठीक। अब दोस्तों आप देखोगे कि आपका डिस्क्रिप्शन कुछ इस तरह दिख रहा है, लेकिन लोगों का डिस्क्रिप्शन कुछ इस तरह दिखता है। अबाउट सेक्शन में जाओगे तो देखोगे कि यहाँ पर कुछ लिंक दिखते हैं और इतने ज़्यादा कुछ लिखा हुआ रहता है। ये सब आपके में कैसे होगा दोस्तों, इसको आप कैसे लिख सकते हो, उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, इस पेंसिल पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ से आप पीछे साइड में चैनल बैनर आप चेंज कर सकते हो, प्रोफाइल पिक्चर अपना चेंज कर सकते हो, अपने चैनल का नाम भी चेंज कर सकते हो और ऐड डिस्क्रिप्शन है दोस्तों, अगर आप इस पर एडिट करके मतलब इस पर क्लिक करके अगर आप कुछ भी लिखोगे, ये सब आपके चैनल के अबाउट सेक्शन में शो करेगा। दोस्तों यहाँ प्राइवेसी वाले ऑप्शन में आपको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है, जैसा ही है वैसे ही रहने दीजिए, ठीक है। अब दोस्तों आप अपने चैनल पे देखोगे जो भी आपने डिस्क्रिप्शन में लिखा है आपको यहाँ शो करेगा और आपके अबाउट सेक्शन में भी यहाँ पे शो करेगा लिखा हुआ, ठीक है। लिंक कैसे लगाते हैं दोस्तों आपको मैं बता दूंगा। तो पेंसिल का काम तो आप समझ लिए। अब एनालिटिक्स का क्या होता है, जैसे आप एनालिटिक्स पे क्लिक करोगे दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ व्यूज़ शो करेगा, वॉच टाइम आपको यहाँ पे शो करेगा और सब्सक्राइबर भी शो करेगा, ठीक है। अब दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप यूट्यूब से अर्निंग करना चाहते हो तो दोस्तों आपको अपने चैनल मोनेटाइज कराना होता है। मोनेटाइजेशन का जो क्राइटेरिया दोस्तों वो ये है कि जैसे ही आप पहला वीडियो अपलोड करते हो उस दिन से लेके 12 महीने के अंदर, तकरीबन एक साल के अंदर आपको अपने चैनल पर 4000 घंटे कंप्लीट होने चाहिए। प्लस साथ ही साथ दोस्तों आपके अपने चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट होना चाहिए। मतलब 4000 घंटे का वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर अगर आप कंप्लीट कर लेते हो तो ही आपका चैनल मोनेटाइज होगा। आप साइड में दोस्तों मेरा चैनल देख सकते हो। अगर मैं अपना एनालिटिक्स पे क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको यहाँ पर वॉच टाइम और यहाँ पर सब्सक्राइबर ऐसे शो कर रहा है, ऐसे आपको भी शो करेगा। अब दोस्तों अगर आप डिटेल में देखना चाहते हो तो आपको यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो पे आप क्लिक कर दीजिएगा और अपने वाईटी स्टूडियो से आप जाकर आप डिटेल में चेक कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आप इस पेंसिल का आप काम समझ चुके हो और आप इस एनालिटिक्स का भी काम समझ गए हो। अगर आप मैनेज वीडियो पे क्लिक करोगे तो आप जब भी जो भी वीडियो अगर आप अपलोड किए रहोगे उसको आप मैनेज कर सकते हो, लाइक उसको डिलीट करना डिलीट कर सकते हो और भी कुछ कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप वीडियो अपलोड करना है तो इस क्रिएट पे क्लिक करके आप वीडियो अपलोड कर सकते हो, ठीक है। या फिर अगर आप चाहो तो इस प्लस पे क्लिक करके आप वीडियो अपलोड कर सकते हो। बट दोस्तों मैं आपको अभी रिकमेंड नहीं करूंगा वीडियो अपलोड करने का, क्योंकि जब तक आपको चैनल की इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है, अगर आप जब तक उसको ऑन नहीं कर लो तब तक आप वीडियो अपलोड मत करिएगा। और मैं आपको बताऊंगा भी वीडियो अपलोड करने का सही तरीका। आपके फोन में दोस्तों क्रोम ब्राउजर होगा, आप क्रोम ब्राउजर ओपन करिएगा, फिर उसमें ओपन कर लीजिएगा यूट्यूब डॉट कॉम खोल लीजिएगा, ठीक है। फिर आप इस प्रोफाइल पर क्लिक करके स्विच अकाउंट पर आप क्लिक कर दीजिएगा। इतना करने के बाद दोस्तों आप जो भी नया अकाउंट अभी बनाए हो, मतलब नया चैनल बनाए हो ना, उस चैनल को आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर यहाँ पे थ्री डॉट दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिएगा। फिर यहाँ से आप डेस्कटॉप साइट पर आप क्लिक कर दीजिएगा। अब जैसा भी यूट्यूब आपको ओपन हो रहा है ना, ठीक है, ऐसे ही यूट्यूब ओपन होता है आपके लैपटॉप और कंप्यूटर में, ठीक। अब आप यहाँ पर लिंक पर क्लिक करके studio dot YouTube dot com लिख कर यहाँ पे ओके कर दीजिएगा। अब दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर स्टूडियो ओपन हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों आप ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, आपको आप करना क्या है।
आपको दोस्तों साइड में यहाँ पर आपको बता दें, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइजेशन का, जिसमें मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। इस कस्टमाइजेशन में दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे आप दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होकर आएगा चैनल कस्टमाइजेशन का, जो कि बहुत से लोग इसको जानते नहीं कि इसका यूज़ कैसे करते हैं। दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको पूरा अच्छे से समझाऊंगा कि आप इसका कैसे यूज़ कर सकते हो। ये बहुत अच्छी चीज़ है दोस्तों, मैं भी आपको समझाऊंगा, ठीक है। बट दोस्तों आपको उससे इससे पहले दोस्तों आपको मैं बता दूं इसकी इंपॉर्टेंट सेटिंग पहले आप ऑन कर लीजिए चैनल की। आप स्क्रॉल डाउन करिएगा, आपको यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा, आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों आपको सबसे पहला जो काम करना है, आपको चैनल पे क्लिक करिएगा और इस बेसिक इन्फो के अंदर यहाँ पर लिखा होगा कंट्री, सेलेक्ट करिएगा दोस्तों अपना जो भी आपका कंट्री है। अगर आप इंडिया में रहते हो तो आप इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा, इससे बहुत फायदा होता है, आपकी वीडियो ज़्यादातर इंडियन को ही रिकमेंड होगी, ज़्यादातर आपके जो व्यूज़ आएंगे वो इंडिया से आएंगे, ठीक है। तो आप इंडिया सेलेक्ट कर लीजिए। अब बात करें दोस्तों चैनल कीवर्ड की। ये कीवर्ड दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका चैनल जिस भी नाम से है दोस्तों, आप अपने चैनल का नाम यहाँ पर लिख लीजिएगा, स्मॉल लेटर में लिखिएगा, कैपिटल में लिख लीजिएगा, चैनल का नाम अलग अलग करके लिख लीजिएगा। प्लस कुछ इंपॉर्टेंट आपके टाइटल होंगे वो भी लिख सकते हैं आप यहाँ पर, जैसे मैंने लिखा है my first blog लिख दिया हूँ। और अगर किसी यूट्यूबर को आप टारगेट करना चाहते हैं अपनी कैटेगरी का, तो आप उनका भी नाम यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। इतना लिख दीजिएगा दोस्तों। इतना लिखने के बाद दोस्तों अब जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है उसको ध्यान से देखिए। अगला सेटिंग है दोस्तों, यहाँ एडवांस सेटिंग पर आप क्लिक करिएगा और यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा है कि अगर आपका वीडियो अगर आप बच्चों के लिए बनाते हो, बच्चों के लिए लाइक किड्स के लिए, चिल्ड्रन के लिए बनाते हो, जो छोटे बच्चे हैं, तो आपको यस करना होगा। अगर आप नहीं बनाते तो आप नो पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। अगर आप नो कर दोगे दोस्तों तो आपकी वीडियो बच्चों को रिकमेंड नहीं करेगा यूट्यूब, सिर्फ बड़े लोग को दिखाएगा। तो ये अच्छी बात रहेगी, आपके वीडियो अगर बच्चों को दिखाएगा और बच्चे अगर आपकी वीडियो देखेंगे नहीं तो आपकी वीडियो का रैंक खराब होता है, तो आप वहाँ पर नो कर दीजिएगा। सब्सक्राइबर काउंट में दोस्तों अगर आप ये टिक लगा होगा, आप इस टिक को अगर हटा दोगे तो आपका सब्सक्राइबर जो है दिखेगा नहीं, आपका सब्सक्राइबर हाइड हो जाएगा। जैसे कि मान लो अगर आप कोई बात बताते हो और आपके सब्सक्राइबर अगर कम रहते हैं तो लोग आपकी बात पर यकीन नहीं करते, तो आप ट्राई करिएगा अपने सब्सक्राइबर को हाइड कर लीजिएगा, मतलब यहाँ पे टिक जो लगा था इसको हटा दीजिएगा, ठीक है। ऐसे इसको आप सब्सक्राइबर आपका यहाँ से हाइड हो गया, ठीक। अब दोस्तों जो अगला सेटिंग है और इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फीचर एलिजिबिलिटी का, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको पहला वाला जो ऑप्शन है वो तो इनेबल है, लेकिन दूसरा तीसरा इनेबल नहीं है। इसको इनेबल करना है दोस्तों बहुत जरूरी होता है। अगर आप दूसरे वाले को इनेबल नहीं करोगे तो आप पंद्रह मिनट से लंबी वीडियो नहीं बना सकते, प्लस आप थंबनेल भी नहीं लगा सकते, तो ये बहुत जरूरी है। अब बहुत आसान है इनेबल करना। ये जो वेरीफाई फ़ोन नंबर लिखा है ना, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। आप अपने कंट्री को सिलेक्ट कर लीजिए और अपना नंबर वहाँ पर लिख दीजिए, आपको एक टेक्स्ट मैसेज आ जाएगा। जैसे आप उस ओ टी पी को आप यहाँ पर फिल करोगे आपका नंबर वेरीफाई हो जाएगा, अब आप अपना थंबनेल लगा सकते हो। तीसरा वाला दोस्तों वेरीफाई करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप वीडियो से वेरीफाई कर सकते हो, आईडी से कर सकते हो। ये जो एसेस फीचर लिखा है आप इस पर क्लिक करिए और अपना वीडियो से वेरीफिकेशन कर लीजिएगा या फिर आईडी से कर दीजिएगा। चौबीस घंटे के बाद दोस्तों आपका ये भी जो है ये भी इनेबल हो जाता है। आप देख सकते हो मेरा ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद मेरा यहाँ इनेबल हो गया था, ठीक है। अगला सेटिंग है दोस्तों, आप ये अपलोड डिफॉल्ट में जाके एडवांस सेटिंग है ना, इसको ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देखोगे एक लाइसेंस लिखा होगा, तो लाइसेंस तो दोस्तों आप यहाँ पे स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस ही रखिएगा अगर आप एक यूट्यूबर हो तो। अगला सेटिंग है दोस्तों कैटेगरी। दोस्तों ये आपकी चैनल की कैटेगरी है, आपका चैनल किस चीज़ से रिलेटेड है दोस्तों आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना बहुत जरूरी है। लाइक आपका गेमिंग है तो अगर आप गेमिंग सेलेक्ट कर लोगे तो जिस जो भी मतलब जो भी ऑडियंस है गेमिंग वीडियो देखती है उन्हीं को आपकी वीडियो रिकमेंड होगी।
अगर आपका चैनल चाहे जिस भी कैटेगरी है दोस्तों आप ये कैटेगरी जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मेरा ब्लॉग है तो मैं ब्लॉग यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हूँ, इसी तरह आप जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ये बहुत जरूरी है दोस्तों, आप देख लीजिएगा आपने सेलेक्ट किया है कि नहीं किया है। अगला है दोस्तों यहाँ पर वीडियो लैंग्वेज। दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप हिंदी में बात करते हो, हिंदी में वीडियो बनाते हो तो आप यहाँ हिंदी लैंग्वेज जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे दोस्तों तो आपकी वीडियो अक्सर हिंदी वाले जो भी हिंदी वीडियो देखते हैं उनको आपकी वीडियो रिकमेंड होगी, वरना दोस्तों अगर तेलुगु वाले मलयालम को रिकमेंड हो जाएगी तो आपकी वीडियो लोग देखेंगे नहीं। तो अगर आप हिंदी में वीडियो बनाते हो तो आप हिंदी जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। टाइटल और डिस्क्रिप्शन का लैंग्वेज दोस्तों आप इसको सेलेक्ट मत करिए, आप इसको चाहो तो छोड़ सकते हो, क्योंकि आप कभी कभी टाइटल आप इंग्लिश में लिख देते हो, कभी हिंदी में लिख देते हो, तो आप इसको छोड़ सकते हो। इतना करने के बाद दोस्तों आप इसको फाइनली सेव कर लीजिएगा। अब आपकी सारी सेटिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। बट दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट है, आप इस चीज़ को पहले समझिए फिर इसको आप अप्लाई करिएगा। ये है दोस्तों चैनल का ट्रेलर। अगर आपका चैनल कोई विजिट करता है, आपका चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उसको एक वीडियो शो करेगा, और आप अगर आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लेता है तो उसको एक अलग वीडियो शो करता है। एग्जाम्पल करो आप मेरे चैनल को देख सकते हो, अगर मेरे चैनल पर कोई विजिट करता है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उसको ये वीडियो शो करेगा, ठीक है। बट जैसे ही वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेता है तो उसको एक अलग यहाँ पे एक दूसरी वीडियो शो करती है। दोस्तों ये आप भी सेट कर सकते हो, ठीक है। आप देख सकते हो ये जो लिखा है ना, इसके ठीक सामने यहाँ पे ऐड लिखा हुआ, ऐड पे क्लिक करके वीडियो यहाँ पे ऐड कर दीजिएगा। बट दोस्तों इस बात का ध्यान रखिएगा, जो आपको चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उसके लिए एक ऐसा वीडियो यहाँ पे ऐड करिएगा ताकि आपका वीडियो को देख कर तुरंत आपके चैनल को सब्सक्राइब कर सके, मतलब एक अच्छी वीडियो आप यहाँ पे सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। दूसरा है दोस्तों ब्रांडिंग। ब्रांडिंग में दोस्तों आप यहाँ पर वही बैनर लगा सकते हो, पिक्चर लगा सकते हो और वीडियो का वाटर मार्क भी आप लगा सकते हो। यहाँ पे आप सब्सक्राइब का बटन यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा वाटर मार्क में, ठीक है। तीसरा है दोस्तों बेसिक इन्फो के अंदर आप देख सकते हो वही सब है। आप यहाँ पे जो लिंक होती है ना, जिसे आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे लिंक दिख रहा है चैनल के अबाउट सेक्शन में, ठीक है। तो आप यहाँ पे भी लिंक यहाँ पे ऐड कर सकते हो, लिंक पे क्लिक करो, लिंक के लिए एक टाइटल लिख दो और वहाँ पर आप यू लिख दीजिएगा। इतना करने के बाद दोस्तों आपकी सारी सेटिंग कंप्लीट हो जाती है चैनल की, आपका चैनल फुल सेटिंग इसी कंप्लीट हो गई, ठीक है। अब बात करें दोस्तों अगर आपको अर्निंग करनी है यूट्यूब से तो आपको मैंने पहले बता रखा है कि आपके चैनल पर एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे कंप्लीट करने हैं, वो भी बारह महीने का कंप्लीट करने के लिए दोस्तों आपको अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करने होंगे। बट हाँ दोस्तों जब भी वीडियो अपलोड करिएगा सही तरीके से वीडियो अपलोड करिएगा। सही तरीका क्या है दोस्तों मैं आपको अभी बताने वाला हूँ।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो देखकर आप सब कुछ समझ चुके होंगे कि यार कि चैनल कैसे बनाते हैं। अब आपको वीडियो अपलोड करना होगा तो यार वीडियो ऐसे ही अपलोड मत कर देना यार, वीडियो अपलोड करने से पहले एक बार जरूर जाके आप ये वाली वीडियो देख लेना। इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको सब कुछ समझा रखा है, एकदम डिटेल में समझा रखा है कि वीडियो अपलोड करने से पहले आपको क्या क्या करना है और वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है। तो यार ये वीडियो जरूर से देखना, तुरंत यार इस वीडियो पर क्लिक करिए और जाइए और जाकर ये वीडियो देखिए। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। मिलता है आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।